नमस्कार दोस्तो, दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने बाले हैं कि जो आपका gate का आपने ब्य diğer किया है तो आपने gate exam दिया होगा अगर आपने gate exam दिया है आपका जो score card होता है उतकी validity जो होती है वो कितने time के लिए होती है तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले आपसे एक छोटी सी request है कि आप इस चैनल को subscribe कर लिजिए notification bell icon को on कर लिजिए ताकि आपको हर वीडियो की latest notification मिल सकेगी सबसे पहले तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं कि validity क्या होती है get exam के scorecard की तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो validity होती है get exam की वो IIT, NIIT और आपकी triple IIT जो होती है उनके लिए क्या रहती है और PSU के लिए क्या रहती है तो दोस्तों जो आप IIT या NIT या PSU में अलग-अलग होती है PSU में अलग होती है ADVision IIT जो validity होती है अभी दोस्तों बैसे अगर हम consider करें तो 3 year की validity होती है अगर आप IIT में admission लेना चाहते हैं, NIT में admission लेना चाहते हैं, यह triple IIT में admission लेना चाहते हैं, अभी दोस्तों suppose आपका जो आज result आया, तो आज result के date से जिस दिन आपका result आया है, जो validity रहेगी वो आने वाले 3 साल तक रहेगी, आप 3 साल तक किसी भी university में जा सक सकते हैं, अगर दोस्तों आपका score अच्छा है, तो आप IIT मिल सकती है, IIT के cutoff के साब से अगर आपके, जैसे उनकी cutoff score जितनी गई है, उसतना आपका score है, तो आप आने वाले 3 साल में होका, अभी भी वहाँ आप admission ले सकते हो, जैसे कि अभी आपका score कम रहे गया, उनकी cutoff score जाद गया, लेकिन next ऐसा हुआ कि उनका cutoff score कम हुआ, मतलब cutoff जो गई, वो कम पर गई, आपका उतना score है, तो आप next year admission ले सकते हो, लेकिन दोस्तों बहुत सारे बच्छों के confusion यह रहता है, कि gate का validity होती है, वो एक साल के लिए होती है, तो ऐसा नहीं है, ऐसा बिलकुल भी valid रहेगा आपका, आपकी जो all India rank होनी चाहिए, दोस्तों, IIT में admission लेने के लिए, वो 200 होनी चाहिए, या under 200 होनी चाहिए, हम कह सकते है, NIT में दोस्तों, अगर आपको admission लेना है, तो वहाँ भी 3 साल valid रहेगा, वहाँ पर जो दोस्तों, आपकी cutoff score होना चाहिए, वो 300 से ले इस पर ही अपनी यहां job देती है, तो PSU का इतना confirm नहीं रहता है, कुछ PSU 3 साल, 1-2 साल पुरानी candidate का, जिनका scorecard 2-3 साल, मतब अभी valid है, तब तक लेती है, कुछ PSU ऐसी होती है, जो कि current year का scorecard ही valid रखती है, तो दोस्तों, PSU का थोड़ा सा यहां पर मसला हो जाता है, लेकि अगर आप किसी भी IIT, NIT, IIT में admission लेना चाहते हैं, तो वहाँ पर validity 3 साल रहने वाली है, उसमें कोई compromisation नहीं है, I hope दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा, आपको वीडियो अच्छी लगिए, तो like, share जरूर कर सकते हो, चैनल पर नए हो तो subscribe कर लिजे, आपसे मलाकात हो होगी आपकी किसी next useful video में, तब तक के लिए bye bye, take care, खयाल रखी अपना,